दोस्तों अगर आप लोग आईफोन यूज़ करते हो तो आईफोन में आप लोगों ऐसा प्रोबलम जरूर देखने के बिला होगा यहां पर आकर स्क्रीन रिश्टक हो जाता अब इसका इलाज एक है आप लोगों को अपने आईफोन को फोर्स रिस्टार्ट करना होगा और iPhone 4 रिस्टार्ट बहुत मुश्किल से होता उसके लिए आप लोगो को करना क्या है Volume Up बटन को दबाना है छोड़ देना है Volume Down बटन को दबाना है और छोड़ देना है फिर जो Power बटन जो Side बटन उसको दबा कर रखना है जब तक कि Apple का Logo ना आ जाए उसके बाद आप लोगों को iPhone है वो रिस्टार्ट हो जाएगा और आप लोगों को जो भी प्रोब्लम था एक स्क्रीन फ्रोजन का जो भी वो सारा फिक्स हो जाएगा